देखिए, एक सवाल काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। पिछले कई दिनों से लगातार छात्र इस बात को लेकर के परेशान है कि क्या प्राथमिक शिक्षक भर्ती 2023 में देखने को मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्योंकि बिहार जैसे स्टेट हैं, उन्होंने पेपर कराने को लेकर के डेट भी घोषित कर दी है और बहुत जल्द उनकी परीक्षा भी हो जाएगी। ऐसे में सवाल स्टूडेंट्स के मन में ये आ रहा है कि आखिरकार क्या अपने उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी या नहीं देखने को मिलेगी। देखिए, इस बात को मैं क्लियर कर दूँ, आखिरकार डिलेइंग क्यों हो रही है, ठीक है, आखिरकार डिले क्यों हो रहा है, आयोग का गठन अब तक क्यों नहीं हो पाया और आखिरकार क्या समस्या आ रही है, क्या 2023 में शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी भी या नहीं मिलेगी। देखिए, सबसे बड़ा रीजन जो है लेट होने का, सबसे बड़ा रीजन क्या है, बीएड और बीटीसी वाला मुद्दा, ठीक है, ये सुप्रीम कोर्ट में है। और अच्छी बात यह है, खुशी वाली बात यह है कि बहुत ही जल्द इसको लेकर के जो है ना वो निर्णय आने वाला है। अभी आपने, आप लोगों ने सुना भी होगा, न्यूज़पेपर वगैरह में भी खबर निकली थी, बहुत ही जल्द इस मुद्दे को भी क्लियर कर दिया है, क्योंकि ये मुद्दा काफी दिनों से कोर्ट में लंबित है, ठीक है, केवल और केवल इसका निर्णय देने की देरी है, बाकी सारी की सारी प्रक्रिया हो चुकी हैं। और जैसे ही बीएड और बीटीसी वाला मैटर क्लियर हो जाता है, उसके बाद में जो यूपी टेट के बीएड वाले कैंडिडेट थे उनके अभी तक मार्कशीट जारी नहीं की गई थी, उनकी मार्कशीट जारी कर दी जाएगी और उसके बाद आप लोगों को नई शिक्षक भर्ती की प्रक्रियाएँ जो है ना शुरू होते हुए देखने को मिल सकती हैं। सबसे पहले इस क्रम में जो काम होगा, आयोग को गठन को लेकर के, आयोग का जो गठन है उत्तर प्रदेश में नए शिक्षा चयन आयोग का जो गठन है उसको लेकर के आप आए दिन अखबार में खबर भी पढ़ रहे हो, ठीक है। तो वहां पर क्या है कि इसी बात का वेट किया जा रहा है कि आखिरकार बीएड और बीटीसी वाला मुद्दा जल्द से जल्द निपट जाए, क्योंकि एक बार आयोग का गठन हो गया उसके बाद में जल्द से जल्द बहुत सारी चीजें करनी पड़ेंगी, ठीक है। आप लोगों को मालूम हो जितने भी शिक्षक भर्तियां हैं वो तमाम शिक्षक भर्तियां अब नए आयोग से ही कराई जाएंगी। तो ऐसे में नए आयोग के गठन के बाद में चीजें काफी ज्यादा आप लोगों को बदलती हुई दिखेंगी। और जो लोग इस बात को लेकर के परेशान है कि सर क्या आखिरकार शिक्षक भर्ती आएगी या नहीं आएगी, देखिए बीएड और बीटीसी का मैटर क्लियर हो जाता है तो उसके बाद में आपको नए आयोग का गठन देखने को मिल जाएगा। नए आयोग का गठन होने के बाद में सबसे पहली जो वैकेंसी, वैकेंसी नहीं कहेंगे, सबसे पहले जो पेपर देखने को मिले वो आप लोगों का यूपी टेट का ही होगा, ठीक है। तो इस बार जो यूपी टेट की परीक्षा वो भी आप लोगों के नए आयोग से कराई जाएगी। और यूपी टेट की परीक्षा के बाद में क्या होगा, यूपी टेट की परीक्षा के बाद में आपकी शिक्षक भर्ती के बारे में जो है ना वो चीजें स्पष्ट होती हैं, क्लियर हो जाएंगी। और एक बात मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग इस बात को लेकर के भी परेशान है कि आखिरकार कितने पदों पर शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी। देखिए, कम से कम सबसे कम कुछ भी नहीं तो सत्रह हजार तो आपको मिल ही जाएगी, ठीक है। कम से कम आपको सत्रह हजार पदों पर वैकेंसी देखने को तो मिल ही जाएगी। और ज्यादा से ज्यादा तो आप लोगों को पता है स्टूडेंट्स तो डिमांड कर रहे हैं सत्तानवे हजार शिक्षक भर्ती का, ठीक है। तो अब जितने भी पद देखने को मिलते हैं वो तो भविष्य ही बताएगा आगे कितने पदों पर शिक्षक भर्ती देखने को मिलती है।
ठीक है, कम से कम सत्रह हजार पदों पर तो शिक्षक भर्ती आएगी ही आएगी। बट आप लोग क्या चाहते हैं, आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। क्या सत्तानवे हजार पदों पर शिक्षक भर्ती आनी चाहिए या फिर चलो कुछ नहीं, कुछ नहीं दे रहे तो सत्तर हजार पद से भी संतुष्ट हैं। क्या आप सत्रह हजार पदों से संतुष्ट हैं या फिर सत्तानवे हजार? आप कमेंट करके जरूर अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा।